Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ फरहीन खान और आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं फिर आपके साथ आ चुकी हूँ एक नई रेसिपी के साथ, जो कि बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। क्या है वो रेसिपी, कैसे बनती है, इसके लिए आपको मेरे साथ मेरे किचन में चलना पड़ेगा और शुरू से अंत तक मेरे साथ मेरे वीडियो में बना रहना होगा। किचन में जाने से पहले जो मेरे साथ पहली बार जुड़े हुए हैं वो मेरे वीडियो को लाइक कर देंगे, साथ ही साथ सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकॉन दिखता है उसे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन हमेशा आप तक जल्दी पहुंचती रहे। और जो हमारे पुराने व्यूअर्स हैं वो जाहिर सी बात है वीडियो को लाइक कर देंगे, साथ ही साथ शेयर भी कर दिया करिए अच्छे से कमेंट के साथ। तो चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं और वीडियो बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम ले लेंगे एक पैन, उसमें हम डाल देंगे राई का तेल, दो से तीन चम्मच के करीब हम डाल देंगे। और उसके बाद हम तेल को एकदम से गर्म कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे बॉयल किए हुए एग्स। एग को हमें फ्राई करना है। अब फ्लेम चाहे जैसे भी आप रख सकते हैं, लो या हाई। अब चलाते हुए इसे फ्राई कर लेना है। बस ये फ्राई हो चुका है, इससे ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे, इसे हम निकाल लेंगे। अब सेम पैन में हम सेम तेल में ही बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने डालना है इसमें ज़ीरा, आधा चम्मच के करीब ज़ीरा है, एक तिहाई चम्मच स्याह ज़ीरा है, तीन से चार काली मिर्च है, इसे हम डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज, इसे हम चला देंगे और इसे हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। प्याज जब इस स्टेज पे आ जाएगी तो हम इसमें डाल देंगे तीन से चार चम्मच के करीब लहसुन और अदरक और ग्रीन मिर्ची का पेस्ट है, इसे हम डाल देंगे। अब इसे हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करके अच्छे से मसालों को हमें भूनना है। बीच बीच में चलाते हुए भून लेंगे हम। ये देखिए मसाले की क्वांटिटी एकदम से कम हो चुकी है, यानी मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर।
और फिर साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब कश्मीरी मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। बस इन सभी सूखे मसालों को अब हमें अच्छे से एक से दो मिनट के लिए फ्राई करना है। भून लेंगे अच्छे से, पहले मिक्स कर लेंगे, उसके बाद भून लेंगे। बस इसके बाद हम थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर रहे हैं ताकि जो भी मसाले में कच्चापन हो वो निकल जाए। चलाते हुए इसे लगातार हमें भून लेना है। एक दो बार और बीच बीच में चलाते रहेंगे। थोड़ा सा हम इसमें डाल रहे हैं पानी। पानी डालने के बाद भी हमें इसे अच्छे से भून लेना है। मसाला देखिए कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। एक बार इसे मेरे तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में आपको बहुत पसंद आएगा। और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। ये देखिए मसाले का कलर देखिए कितना प्यारा आ चुका है। तो अब हम लगा देंगे इस पर ढक्कन। ढक्कन लगाने के बाद हम दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही इसे भूनेंगे। ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुकी हैं, ढक्कन हटा देंगे। अब हमें इसे चला देना है। ये देखिए क्वांटिटी कितनी कम हो चुकी है, पानी भी जल चुका है। कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब इसे हम चला देंगे। उसके बाद अब हमें इसमें डालना है टमाटर। तो मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया है और इसे हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें नमक, ताकि टमाटर हमारा जल्दी गल जाएगा। नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप के करीब पानी। फिर हम एक बार इसे और अच्छे से चला देंगे। बस अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इस पे लगा देंगे ढक्कन को। ढक्कन को लगाने के बाद हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए और भूनना है। दो से तीन मिनट हो चुके हैं, अब हम ढक्कन को हटा रहे हैं। ये देखिए एक बार और इसे हम चला देंगे। मसाला हमारा एकदम से रेडी हो चुका है।
मुझे नमक इसमें थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने नमक को ऐड कर दिया। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालिएगा। बस फिर एक बार और चला देंगे। अब इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। जितना पानी हमें चाहिए, जितना मतलब ग्रेवी की थिकनेस रखनी है उतना ही पानी डालिएगा। मुझे डार्क थिकनेस चाहिए थी, इसी वजह से डार्क ग्रेवी बनाई है मैंने इसमें। तो बस पानी डालने के बाद हम इसे चला देंगे अच्छे से। अब इसमें हम बॉयल आ जाने का वेट कर रहे हैं। बस ये बॉयल आ चुका है तो फिर इसमें हम डाल देंगे सारे फ्राई किए हुए एग्स को और इसे हम हल्के हाथों से एक बार चला देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। फिर से फ्लेम को लो कर दिया है मैंने। दो से तीन मिनट हो चुके हैं, ढक्कन को हम हटा रहे हैं। ये देखिए, अब सबसे लास्ट में हम इसमें डाल रहे हैं गरम मसाला। एक चम्मच के करीब इसमें हमने गरम मसाला डाल दिया है। इसे अच्छे से हल्के हाथों से हम चला देंगे। तो बस हमारा egg Curry रेडी हो चुका है। बहुत ही सिंपल सी, बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी बनती है ये। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बिलीव मी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। एक बार मेरे तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फिर बस पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बगल में जो बेल आइकॉन दिखता है उसे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching, thank you.